ईश्वर दा सच्चा प्रेमी अपने प्यारे परमेश्वर नू कहनदा है, हे परमात्मा, इस दुनिया विच जो दुख मोजूध हन, मैं उन्ना तो नहीं डर्दा, इस संसार विच जो पाप मोजूध हन, मैं उन्ना दी सजा पुगतन लई तो हड़ी रियायत नहीं चाहूं अते मरन देओ, अपने बिज्ज होए दुखा नू पोग देओ, मैं नू तो हाथो कोई शिकायत नहीं, मेरी इक ही इच्छा है, तुसी मैं नू अपने नाल प्यार करन देओ, प्यारे दे लई प्यार, सिरफ प्यार लई प्यार, पुस्तक दा नाम, प्रेम ही परमेश्वर है, पुस्तक दी जानकारी, प्रेम एक बहुत ही व्यापक शबद है, इस दा अर्थ ईश्वर प्रेम अते विश्व प्रेम तो लेके तुछ वासनावा तक लगाया जान्दा है, पर असल विच इनना विचो कोई प्रेम कहन जोग नहीं है, ए सारे स्वार्थ दी हाद विच ही आउंदेहन, जदो की सच्चा प्रेम परमार्थ दा मुख हिस्सा है, जेकारसी शिष्टी अते विश्व दे रहस्ते विचार कर देहा, ता परतीत हुंदा है कि प्रेम दा सच्चा पात्र परमेश्वर ही है, जिसने सानू देवत्या वर्गा दुरलब तान अन करदा है, फेर वी साधियां अक्खा नहीं खुल दिया, ता दंद विदान राही भी सानू कुमार्थ तो बचाउंदा जन करदा है, ओही पगवान साधे प्रेम पगती शर्दा दा पात्र हो सकदा है, पर समस्या ए है कि पगवान नू असी प्रेम किमे करिये, जेकर असी प अग्वान दे बनाये प्रानिया दे दुखा, कष्टा, कम्या विच हिस्सा लेके उनना दियां मारी स्थितिया नू सुल्जा उन विच समर्थ हो सकिये, ता ओही ता प्रेम प्रेम प्रगट किता जा सकदा है, तो हाड़े सामने पेश आए पुस्तक जो दस्दी है कि पाव जिनना दे दिल विच राग द्वेश मोजूद है, प्रेम जीवन दियां सारियां मलीन तावा नू साफ कर दिन्दा है, दूरपा अबनावा ते नियंतरन करके चितनू निर्मल बना दिन्दा है, इसलई प्रेम सब तो उत्तम योग है, ओ आम आदमी नू महान बना दिन्द है, अते साड़े सारे दुखा दा नाश कार दिन्दा है, जेकर प्रेम ही सुख है, अते प्रेम ही उदेश है, फिर पदा अर्था दी पाल क्यों करिये, क्यों ना प्रेम दा दीपक जगा के अंते करन नू प्रकाशित कितना जावे, पुस्तक दे कुझ अंश, इश्वरी प वाज अते पावनावा उस तक पहुंच दियां वी हन जन नहीं। परसाड़ी हर पुकार देनाल अंदरूनी मानविज एक संतो कते किलासा दी वर्खा हुंदी है और दस्दी है कि तो हड़ा विश्वाश अते अड़ी पुरातना बेकार नहीं जा रही। अंदर बैठी आत्म खुद विक्सत होके मार्ग दर्शन कर दी है। विकास दी ये परिक्रिया ईश्वार प्रेम दी अनेका सुत्या प्रतिभावा अते बौधिक योगतामादा जागरन ही कर दी है। ईश्वार दे प्रति प्रेमदार्थ स्वार्थ अते संकीरनता नहीं बलकी आपड़े आप सार विच प्रगट चेतना दे हरेक काननल प्यार कर दे हा। ए परिवाशा ईश्वर दी ही है। प्रेम ही आनंद दा अदार है अते आनंद मनुख दी जिग्यासा है। ए उट सुकता दी पूर्ती दे लई मनुख सारे कश्ट उठाउंदा होया सुख मानदा है। जे कर ए उ देना त्याग होम करना अते स्वधा दा अर्थ है आतम विच तारन करना। प्रेम दा इनामता अपने आप मिल जानदा है। अते ओह है आतम संतोक, शांती, प्रसंता, जीवन वित उत्साह आदी। प्रेम तो मनुख दी चेतना नुँ विक्सित करके उस परके उसनु विश प्रेम एक अजेहा गुन है, जो मनुख दियां अंद्रूनी रुकावटा दे नाल नाल भारी रुकावटा नुवि दूर करदा है, असही योग ते तो उखे वरगियां मुसीबता, प्रेम तो परेव्यक्ति दे सामने नहीं आउंदिया, जे आउंदिया भी हन, तो छेती ह प्रेम दी शक्ति दे परवाव तो अनकूल हो जान दिया हन, जिस्तो मनुखी जीवन दा परवा, निरंतर अते निर्विगन गती तो वेहनदा होया, अपने उदेश नू प्रापत कार लेंदा है, सच्चे प्रेमिया ते उस दी आस्था दी परखले इक नहीं बल्की हजार संकटा उन्दे हन, जो न संकटा नू हसके से लेंदा है, अते अपने प्रेम आर्गते चलदा रेल विच ओही सच्चा प्रेमी हुन्दा है, अते ओही उदे अधार ते मुक्ति दा अधिकारी बन्दा है, प्रेम अध्यातम दी पहली अते आखरी पोड़ी है, उस ते चाड में मन्नेगा की संसार दी आखरी सच्चाई पदा अर्था विच शरीर अते संपदा विच नहीं, पावनामा विच है, उस दी ही प्यास मनुख नू साप पासे पजाउंदी है, साड़े प्रेम दा दाइरा संकुच इतना होके सारे लोका दे जीवन दे प्रती शर्धा दे रूप विच प्रगट हो जावे, ता जो पगवान दा अनुभव मुश्किल दिखाई पैंदा है, कल ओही शीशे दे साफ दरपन विच अपनी च्छाया साफ दिखाई देन लगती है, हंकारी मनुख दी शक्ति तो विशव प्रेम दूर हुंदा है, हंकार किस दा तान, ए सब कुछ इत्थे ही छडने पैंगे, जस अहुदे दा अंकार है, ता ए रंगीन कपड़े इत्थे ही उबारने पैंगे, वड़े वड़े शक्ति शाली, समर्थ, महान लोग इस मिट्टी विच मिल गए, फिर अभिवान किस दा, आपने आपनों अभिवान दे, नाग पा प्रेम साधना राही अंदरुन्नी अनंद दा विकास, शिष्टी दा विकास प्रेम तो ही संभव, प्रेम दा सुधा इपेड, पोध्या नाल विप्यार, परमात्मा दी प्राप्ती प्रेम मिल लई ही संभव, प्रेम पावना दे नाल अदर्शान परो, प्रेम साधना दे स तो तो तो